नमस्कार मैं हूँ आपके साथ मनीशा सिंग और आप देख रही है एनिपी गंगा भारतिय नौ सेना की ताकत में और इजाफा हो गया है बुदवार को इंजे नेवी चीफ एड्मिरल आर हरी कुमार ने एक खास ड्रोन द्रिस्टी 10 स्टार लाइनर से परदा उठाया जो पूरी तरह से स्वदेशी है और जिसे अडानी ग्रूप की कमपनी ने भारतिय नौ सेना के लिए बनाया है इस स्वदेशी ड्रोन के शामिल होने के बार भारतिय नौ सेना की ताक्रत और भी जादा बढ़ गई है स्वदेशी तकनीक पर आधारित ये ड्रोन काफी एडवांस है बुद्वार को हाइदराबाद में फ्लैग ओफ का इक्रम में नौ सेना प्रमक एड्मिरल आर हरी कुमार ने ड्रोन का अनावरन किया और कहा कि समुदरी डाकों से निपटने में ये ड्रोन कारगर साबित होगा इस स्वदेशी ड्रोन से केवल नौ सेना ही नहीं बलकि भारती सेना को भी निगरानी में काफी मदद मिलेगी जिससे बहतर काउंटर अटैक की तयारी की जापकेगी बताते हैं कि इंजियन नेवी और इंजियन आमी ने अडानी जिफेंस और एरो स्पेस को दो-दो द्रिश्टी 10 स्टार लाइनर ड्रोन का ओर्डर दिया है चले आपको बताते हैं कि अब इस Unmanned Aerial Vehicle यानी कि UAV द्रिश्टी 10 ड्रोन की क्या-क्या खूबिया है द्रिश्टी 10 स्टार लाइनर एक Advanced Intelligence Server Lance और Reconsence Platform है ये 36 घंटे तक उड़ने की शमता रखता है और 450 किलोमेटर वजन को ढो सकता है ये स्वदेशी ड्रोन सनाग 471 Certified है हर मौसम और स्थिती में उडान भरना इसकी सबसे बड़ी खूबी है और दोनों तरह के हवाई शेत्र में उडान भरने में सक्षब है बता दे कि ये ज्रोन हाइदराबाद में पूर्बंदर के लिए उडान भरने के बाद नौसेना के समुद्री अभियानों में शामिल किया जाएगा जो रक्षा शेत्र में सुरक्षा और आत्म नर्भरता की ओर बड़ा कदम होगा